हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम CTET EVS का प्रैक्टिस सेट सेशन लेकर आए हूँ। दोस्तों इस प्रैक्टिस सेट के माध्यम से हम इन सभी प्रश्नों का संक्षिप्त वर्णन करते हुए चलेंगे। यह प्रश्न 2021 सीटेट में पूछा गया प्रश्न है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न है, मैं आर्यनाथ हूँ, बीन बजा सकता हूँ। मैं बीन बजाकर सांपों को नृत्य करा सकता हूँ। यह कला मैंने अपने परिवार के सदस्यों से सीखी है। हम लोग रूप से जाने जाते हैं। तो इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन ए कालबेलिया। आइए जानते हैं कालबेलिया जनजाति को। प्राचीन काल में कालबेलिया समुदाय अपना स्थान बार बार बदलता था। अगला पॉइंट है, यह समुदाय पाली जिला राजस्थान में बड़ी संख्या में पाए जाते हैं। अगला पॉइंट है, सांप को पकड़ना और सांप के जहर का व्यापार करना कालबेलिया समुदाय का पारस्परिक व्यवसाय था। अगला पॉइंट है, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 पारित होने के बाद कालबेलिया समुदाय पर नकारात्मक प्रभाव पड़ा। आइए जानते हैं कालबेलिया नृत्य के बारे में। कालबेलिया नृत्य में नृत्य की गति सांप के गति के समान होती है। अगला पॉइंट है, यह नृत्य कालबेलिया समुदाय की महिलाओं के द्वारा किया जाता है। अगला पॉइंट है, कालबेलिया नर्तकियों के कपड़े लाल और काले रंग के मिश्रित काली स्कर्ट और अनूठे प्रारूप में कढ़ाई की जाती है। अगला पॉइंट है, कालबेलिया नृत्य के पारंपरिक वाद्य यंत्र को पुंगी नाम से जाना जाता है। अगला पॉइंट है, कालबेलिया नृत्य को यूनेस्को द्वारा 2010 में मानवता की संस्कृति विरासत के रूप में शामिल किया गया था। अगली जनजाति है थांगपा जनजाति। थांगपा जनजाति लद्दाख में पाई जाने वाली खानाबदोश जनजाति है। अगला पॉइंट है, थांगपा जनजाति में लगभग केवल 5000 लोग रहते हैं। अगला पॉइंट है, वे इन बकरियों के माध्यम से प्रसिद्ध पाश्मीना शाल बनाते हैं। अगला पॉइंट है, थांगपा तिब्बती भाषा की बोली चंगखात बोलते हैं और तिब्बती बौद्ध धर्म का पालन करते हैं। अगला पॉइंट है, उनके लिए उनकी बकरियां और भेड़ें अति महत्वपूर्ण हैं। अगला पॉइंट है, थांगपा अपने सामान को घोड़े और याक पर ले आते हैं। अगला पॉइंट है, वे बकरियों के माध्यम से खाने के लिए मांस, पहनने के लिए ऊन, तंबू के लिए खाल प्राप्त करते हैं। अगला पॉइंट है, थांगपा जनजाति अपने बकरियों को ऊंचे स्थान पर चराते हैं ताकि उनके बाल अत्यधिक मुलायम हो। अगला पॉइंट है, वे रेबो नामक एक शंक्वाकार तंबू में रहते हैं। अगला पॉइंट है, रेबो के पास उनके पास लेख नामक भेड़ और बकरियां रखने की जगह है। अगला पॉइंट है, लेख की दीवारें पत्थर की बनी होती हैं। अगली जनजाति है भील। भील राजस्थान की सबसे बड़ी जनजाति है। अगला पॉइंट है, बांसवाड़ा भील का मुख्य स्थान है जहां भील सर्वाधिक रहते हैं। अगला पॉइंट है, भीलों को उत्तम धनुर्धर माना जाता है। अगला पॉइंट है, भील धनुर्धरियों को महान महाकाव्य महाभारत तथा रामायण में भी एक संदर्भ मिला। अगला पॉइंट है, भीलों का प्रमुख मेला बनेश्वर मेला और होली है। मेला डूंगरपुर के पास आयोजित होता है। अगला पॉइंट है, घूमर नृत्य भील संस्कृति का एक महत्वपूर्ण पहलू है। अगली जनजाति है आदिवासी। आदिवासी लोग जंगल में रहते हैं।
अगला पॉइंट है, वे बहुत ही सादा जीवन जीते हैं और अपने अस्तित्व के लिए जंगल पर निर्भर हैं। अगला प्रश्न है, कलाकार विष्णु चिंचालकर ने सूखे पत्तों का उपयोग करके सुंदर चित्र बनाए, वे कहाँ के रहने वाले थे? इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन चार इंदौर के रहने वाले थे। आइए जानते हैं विष्णु चिंचालकर को। विष्णु चिंचालकर का जन्म मध्य प्रदेश इंदौर में हुआ था। अगला पॉइंट है, उनके चित्र उनके कार्यों से प्रेरित हैं। अगला पॉइंट है, उन्होंने देवोल देवलालीकर के संरक्षण में अध्ययन करते हुए इंदौर में कला विद्यालय में प्रवेश लिया था। अगला पॉइंट है, ड्रिफ्टवुड, टहनियों, सूखे पत्ते, मेवों की फली, पौधों की जड़ी का उपयोग करके उन्होंने अपने चित्र का वर्णन किया। अगले चित्रकार हैं राजा रवि वर्मा। राजा रवि वर्मा का जन्म 1848 ईस्वी में केरल में हुआ था। वह एक प्रसिद्ध चित्रकार थे। अगला पॉइंट है, उनको आधुनिक भारतीय कला का जनक कहा जाता है। अगला प्रश्न है, माउंट एवरेस्ट कहाँ स्थित है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन चार नेपाल। आइए माउंट एवरेस्ट के बारे में जानते हैं। माउंट एवरेस्ट दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है। यह नेपाल में स्थित है। इसकी लंबाई 8848 मीटर है। अगला पॉइंट है, इसे नेपाल में सागरमाथा कहा जाता है। अगला पॉइंट है, तिब्बत में इसे चोमोलुंगमा कहा जाता है। अगला पॉइंट है, इसका नाम भारत के एक सर्वेयर जनरल जॉर्ज एवरेस्ट के नाम पर रखा गया है। संयुक्त अरब अमीरात। संयुक्त अरब अमीरात सात अमीरात के संघ में गठित एक वैकल्पिक राजशाही है। अगला पॉइंट है, इसकी राजधानी अबू धाबी है। अगला पॉइंट है, इसकी मुद्रा दिरहम है। अगला पॉइंट है, इसका राष्ट्रीय खेल ऊँट दौड़ है।